आप सबको नमस्कार। कई बार लोग ये पूछते हैं कि यार ये raebareli है, यहाँ पर कोई ऐसी जगह है क्या जो जहाँ पे घूमा जा सके, जहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड किया जा सके। कई बार आपके रिलेटिव्स अगर यहाँ आते हैं तो आप सोचते हैं कि यार कहाँ ले जाएं इनको घुमाने के लिए, घर में बैठे बैठे बोर होते रहते हैं, तो आइडिया नहीं हो पाता कि आखिर कहाँ जाया जाए। और बहुत सारे लोगों को ये नॉलेज भी नहीं है कि आखिर raebareli में ऐसी कुछ जगहें हैं क्या जहाँ। मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाते हैं और ऐसी जगह आपको मैं दिखाता हूँ जहाँ पर आप जा सकते हैं और देखने का आनंद आपको अलग ही आएगा यहाँ पर जाकर, क्योंकि ये ऐतिहासिक धरोहर है raebareli की। और इस पर आप जब जाएंगे तो देखेंगे कि एक ये जो Sharda Nahar raebareli से होकर गुजरती है वो, और जो एक नदी है Sai Nadi जिसके तट पर raebareli बसा हुआ है, वो नदी, दोनों का एक अद्भुत समागम यहाँ पर होता है। नदी नीचे से निकलती है और इसके ऊपर से एक वो बना करके लोहे का इसमें वो बनाया हुआ है, उससे Sharda Nahar को गुजारते हैं, दोनों क्रॉस होते हैं। यहाँ पर एक समझ लीजिए परपेंडिकुलर वे जहाँ पर काटते हैं दोनों एक दूसरे को, लेकिन पानी मिलता नहीं क्योंकि ये नहर ऊपर है। तो ये बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत देखने में वो लगता है और लोग काफ़ी दूर दूर से यहाँ इसको देखने आते हैं। जो भी मेरा ख्याल है जो कि raebareli में जो भी बाहर से आता है, जो, जो भी कहीं से भी आता है, तो एक बार BEHTA ka PUL अवश्य जाता है, क्योंकि ये काफ़ी फेमस जगह है, बहुत ही प्रसिद्ध है और यहाँ का जो निर्माण है वो देखने लायक है। अंग्रेज़ों के ज़माने का माना जाता है मेरे हिसाब से ये, मुझे तो इतना नॉलेज नहीं है कि कब बना कब क्या बना, लेकिन यहाँ के जो ये देख सकते हैं कि नदी का जो प्रवाह है, नहर का प्रवाह है, ये बहुत तीव्र प्रवाह है, इसमें हमेशा पानी आता रहता है, कभी ये नहर जल्दी सूखती नहीं है। और <clears throat> बहुत सारे लोग देख, आप देख सकते हैं लोग घूम रहे हैं, टहलने ये आते रहते हैं लोग। तो काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होता है कि आखिर कहाँ जाएं, कहाँ घूमें, टाइम कहाँ स्पेंड करें अपना। और ये Sai Nadi है, देखिए किस तरह से इसमें जब बाढ़ आती है तो पूरे क्षेत्र लबालब डूब जाते हैं और पानी नीचे से निकलता रहता है, पानी इसका प्रवाह नीचे से होता है। और ऊपर से जो कि भी पहले मैंने दिखाया वो था Sharda Nahar जो ऊपर से जाती है। इस चैम्बर के माध्यम से ही जो है Sharda Nahar का पानी पूरा निकाला जाता है, नीचे से नदी प्रवाहित होती है, आप सब देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे, बहुत सारी जगहें आपको दिखाऊंगा। नमस्कार, धन्यवाद।